तो आज के इस Your Teacher क्लास में सभी बच्चों का स्वागत है और आज हम लोग Class 8 का सेकेंड चैप्टर Sleep को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। Why do we sleep? Why means क्यों, ठीक है। तो हम क्यों सोते हैं, यह एक क्वेश्चन पूछ रहा है। Do all person sleep for the same amount of time? Same मतलब समान, ठीक है। ऑल पर्सन मतलब सभी लोग। तो do all person मतलब क्या सभी लोग, जो सभी लोग सोते हैं, Sleep सोते हैं, for the same amount of time, तो उनका जो सोने का समय होता है वह क्या समान होता है, मतलब बराबर होता है, या क्वेश्चन पूछ रहा है। Do you ever have dreams? क्या आपने कभी सपने देखे हैं, या इसको क्या, इसका हिंदी क्या होगा, क्या आपने कभी सप, आ, क्या आपको कभी सपने आते हैं, क्वेश्चन मार्क। If yes, अगर हाँ, narrate the dreams which you like. Narrate मतलब उसको बताइए अच्छी तरह से कि आपको कौन सा ड्रीम मतलब सपना जो है वह पसंद है, और डिसलाइक मतलब वह सपना जो आपको नहीं पसंद है। डिसलाइक मतलब नहीं पसंद। डिसलाइक मोस्ट मतलब वह ऐसा सपना आप नरेट करिए, मतलब बताइए जो आपको सबसे ज्यादा पसंद है और जो आपको सबसे ज्यादा पसंद नहीं है। Why do you think we have dreams? Why do you think, think मतलब आ, सोचना, ठीक है। तो कह रहा है कि आपको ऐसा आ, क्यों लगता है, कि आप ऐसा क्यों सोचते हैं वी हैव ड्रीम्स, कि हमें सपने आते हैं या हम आ, सपने देखते हैं, ठीक है। हमारे पास जो हम, हम जो सपने देखते हैं, आपको ऐसा आ, क्या लगता है। थिंक मतलब यहाँ का, यहाँ पे थिंक का अर्थ सिर्फ सोचना नहीं हुआ बच्चों। ऐसा कहते हैं ना कि आपको क्या लगता है, व्हाट डू यू थिंक। हम कभी क्वेश्चन अगर किसी से पूछते हैं तो हम कभी प्रश्न पूछते हैं ना कि ऐसा क्यों है, आपको ऐसा क्यों लगता है, तो क्यों लगता को भी हम English में बोलते हैं आपको ऐसा क्यों लगता है, वाई डू यू थिंक, ठीक है। तो यहाँ पे थिंक का मतलब सोचना और लगना दोनों होता है। वाई डू यू थिंक, आपको ऐसा क्यों लगता है, या आप ऐसा, आप ऐसा क्यों सोचते हैं, वी हैव ड्रीम्स, कि हमें सपने आते हैं या हमारे पास सपने हैं, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछ के, वार्मर का अर्थ होता है, इस तरह के क्वेश्चन पूछ के हम जो है चैप्टर का एक पृष्ठभूमि बनाते हैं और नेक्स्ट आगे क्या करते हैं बच्चों, चैप्टर को हम शुरू करते हैं। तो चलिए बच्चों हम लोग आगे बढ़ते हैं। नो बडी, नो बडी का अर्थ कोई नहीं, नोज का अर्थ जानता, ठीक है। वाई वी Sleep, कोई नहीं जानता हम, वी मतलब हम, हम क्यों सोते हैं, कोई नहीं जानता हम क्यों सोते हैं। बट लेकिन, वी ऑल नीड टू, लेकिन हमें सोने की जरूरत है, क्योंकि आ, लेकिन हम सभी को सोने की जरूरत है, यानी नींद की जरूरत है।
Sleep helps our body and brain develop and grow. ठीक है, Sleep मतलब यहाँ पर Sleep का अर्थ हुआ नींद और सोना दोनों। ठीक है, Sleep मतलब नींद, नींद जो है हेल्प करता है, हेल्प मतलब मदद, नींद जो है मदद करता है आवर बॉडी हमारे शरीर को, एंड ब्रेन, एंड मीन्स और, और ब्रेन मतलब मस्तिष्क को, मतलब नींद जो है मदद करता है हमारे शरीर को और मस्तिष्क को डेवलप एंड ग्रो। डेवलप का अर्थ हुआ विकसित, ग्रो का अर्थ हुआ बढ़ना। तो हमारे शरीर और मस्तिष्क को विकसित होने में, विकसित करने में और ग्रो बढ़ने में मदद करता है। ठीक है, our body needs sleep to stay healthy and fight sickness. Sickness मतलब बीमारी, फाइट मीन्स लड़ना। ठीक है, स्टे हेल्दी का अर्थ होता है बच्चों स्वस्थ रहना। ठीक है, तो आवर बॉडी नीड्स Sleep, हमारे शरीर को नींद की जरूरत होती है टू स्टे हेल्दी स्वस्थ रहने के लिए, एंड और फाइट सिकनेस और रोगों से यानी बीमारियों से लड़ने के लिए। ठीक है, आगे ड्यूरिंग Sleep, ड्यूरिंग Sleep मतलब नींद के दौरान, कहते हैं ना नींद के दौरान, ड्यूरिंग Sleep का अर्थ हुआ नींद के दौरान। आवर मसल्स हमारे मांसपेशियां, मसल्स का अर्थ मतलब क्या हो गया मांसपेशियां, हमारे आवर का अर्थ हमारे, हमारे मांसपेशियां, बोन्स हड्डियां, एंड स्किन और त्वचा, स्किन का अर्थ त्वचा, कैन ग्रो, कैन का अर्थ होता है सकना या सकता। ठीक है, can grow and muscle skin and other parts can fix injuries. इसका अर्थ हुआ कि नींद के दौरान हमारी मांसपेशियां, हड्डियां और त्वचा कैन ग्रो वह बढ़ सकते हैं, सकते हैं, कैन का अर्थ क्या हुआ सकते हैं, तो यह तीनों चीज बढ़ सकते हैं। एंड और muscles, skin and other parts और मांसपेशियां, त्वचा एंड और अदर पार्ट्स और अन्य हिस्से। ठीक है, अदर पार्ट मतलब दूसरे हिस्से, और दूसरे हिस्से कैन फिक्स इंजुरीज। इंजुरीज का अर्थ होता है चोट, मतलब नींद जो है हमारे मांसपेशियों और त्वचा और दूसरे, अ, किसी हिस्से में अगर चोट लगी रहती है तो उसे फिक्स करता है, मतलब उसको ठीक कर सकता है। कैन का अर्थ क्या हुआ बच्चों, उसे ठीक कर सकता है। आवर ब्रेन नीड्स Sleep, हमारे मस्तिष्क को नींद की जरूरत है, नीड्स मतलब जरूरत, तो हमारे मस्तिष्क को नींद की जरूरत है।
Sleep helps our brain to remember what we learn. Learn का अर्थ होता है बच्चों सीखना। लर्न का अर्थ क्या होता है बच्चों? लर्न का अर्थ होता है सीखना, ठीक है, और रिमेम्बर का अर्थ होता है याद रखना। तो Sleep जो है नींद, हेल्प मदद करता है, our brain हमारे मस्तिष्क को, नींद जो है हमारे मस्तिष्क को मदद करता है टू रिमेम्बर याद रखने में, याद रखने में व्हाट वी लर्न हमने क्या सीखा, वी लर्न हमने क्या, हमने जो सीखा उसे क्या, यहाँ पे क्या है ना व्हाट, हमने क्या सीखा उसे याद रखने में मस्तिष्क जो है, स्लीप नींद जो है वह मस्तिष्क की मदद करता है, ठीक है। It also helps brain to pay attention and concentrate, ठीक है। पे अटेंशन का अर्थ हुआ बच्चों ध्यान देना, ध्यान देना, ठीक है। तो इट, इट यहाँ पे जो बोल रहा है इट ऑल्सो हेल्प्स, इट किसे बोल रहा है बच्चों? इट जो है किसे बोल रहा है? वो Sleep को बोल रहा है, यानी नींद को बोल रहा है। तो नींद जो है मदद करता है हमारे दिमाग को, ठीक है। नींद जो है हमारे दिमाग को मदद करता है ध्यान रखने में भी, यानी ऑल्सो का अर्थ क्या हो गया बच्चों यहाँ भी, ऑल्सो का अर्थ क्या हुआ भी। तो नींद जो है हमारे दिमाग को आ, मदद करता है ध्यान रखने में भी और कॉन्सेंट्रेट ध्यान केंद्रित करने में भी। कॉन्सेंट्रेट मतलब ध्यान केंद्रित करना, एकाग्रता, ठीक है। तो नींद जो है हमारे मस्तिष्क को मदद करता है ध्यान रखने में भी और ध्यान केंद्रित करने में भी, ठीक है। There are no rules about how much sleep is necessary, ठीक है। तो नेसेसरी का अर्थ होता है बच्चों आवश्यक, ठीक है। अबाउट का अर्थ होता है बारे में, और नो रूल्स का यहाँ अर्थ हो गया कोई नियम नहीं, ठीक है, कोई नहीं, सॉरी नो रूल्स नियम नहीं। तो यहाँ पे इसका मीनिंग हुआ देयर आर नो रूल्स, ठीक है, कोई नियम नहीं है, अबाउट इसके बारे में, हाउ मच कितना, हाउ मच मतलब कितना, कितना नींद इज स्लीप मीन्स नींद, कितना नींद नेसेसरी आवश्यक है, ठीक है। इसका यह मीनिंग हुआ कि कोई नियम नहीं है इस बारे में कि कितना नींद आवश्यक है। बट लेकिन एन एवरेज, एवरेज मतलब औसत, लेकिन एक औसत एडल्ट, एडल्ट मीन्स हिंदी होता है वयस्क, मतलब कहिए तो जवान या जो बड़े होते हैं, ठीक है। एडल्ट मीन्स जवान, या इसको English का जो हिंदी मीनिंग होता है क्या होता है उसका, वयस्क। लेकिन एक औसत वयस्क जो है स्लीप्स फॉर सेवन आवर्स, वह सोता है सेवन आवर्स, सात घंटे एंड और ट्वेंटी मिनट्स, ठीक है। आ, लेकिन एक औसत वयस्क जो है वह सोता है सात घंटे और बीस minute. About eight percent of adults are happy with five hours और लेस ऑफ Sleep, ठीक है। इसका मतलब हुआ अबाउट एट परसेंट, यहाँ अबाउट का अर्थ हो गया बच्चों लगभग, यहाँ पे अबाउट का अर्थ हो गया बारे में, और यहाँ पे अबाउट का क्या अर्थ हो गया बच्चों लगभग, लगभग लगभग आठ प्रतिशत, लगभग आठ प्रतिशत जो एडल्ट्स होते हैं, बड़े होते हैं, वयस्क होते हैं, आर हैप्पी, वह खुश होते हैं विद फाइव आवर्स, वह पांच घंटे की नींद और लेस, वह पांच घंटे की नींद या उससे कम नींद में वह खुश होते हैं, लेस ऑफ Sleep, ठीक है, नींद से खुश होते हैं। एंड फोर परसेंट और चार प्रतिशत वांट टेन आवर्स और मोर, और चार प्रतिशत लोग जो हैं, वयस्क जो हैं, उन्हें वह चाहते हैं टेन आवर्स, दस घंटा या उससे अधिक की नींद या सोना चाहते हैं, ठीक है। आगे चलिए, children at the age of five to twelve years need ten to eleven hours of sleep each night. Each का मतलब हो गया प्रत्येक, ठीक है, प्रत्येक। तो चिल्ड्रन जो बच्चे होते हैं at the age of five to twelve years, बच्चे जो होते हैं पांच से बारह साल के, नीड उनको जरूरत होती है टेन टू इलेवन आवर्स, दस से ग्यारह घंटे की नींद प्रत्येक रात में, ठीक है, मतलब रोज रात में। बेबीज, बेबीज का अर्थ हुआ शिशु, यानी बहुत छोटा बच्चा, शिशु जिसे कहते हैं। बेबीज जो शिशु होते हैं need between fourteen to eighteen hours, शिशुओं को जरूरत होती है नींद की चौदह से अठारह घंटे की, ठीक है। वेयर एज जबकि the elderly need, where as मतलब जबकि जो एल्डरली का अर्थ क्या होता है हो गया बच्चों यहाँ पे बुजुर्ग, एल्डरली का अर्थ क्या हो गया बच्चों बुजुर्ग। जो बुजुर्ग होते हैं उनको जरूरत होती है less than they did when young, जब वो यंग यानी जब वो जवान होते हैं उस समय जो उनकी नींद होती है, जितना वो सोते थे उससे लेस, उससे कम नींद की जरूरत होती है। They often take a nap, nap का अर्थ होता है बच्चों झपकी, कहते हैं ना झपकी लेना। दे मतलब वे, कौन, एल्डरली पीपल को। वे ऑफन, ऑफन का अर्थ यहाँ क्या हो गया बच्चों अक्सर, वे अक्सर टेक अ नैप झपकी लेते हैं ड्यूरिंग द डे, दिन के समय या दिन के दौरान, वे अक्सर झपकी लेते हैं दिन के दौरान, ठीक है।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। There are five stages in one sleep cycle. Cycle का अर्थ हुआ चक्र, ठीक है। स्टेजेस का अर्थ हुआ चरण। स्टेज का अर्थ क्या हो गया बच्चों? चरण। तो देयर आर फाइव स्टेजेस मतलब पाँच चरण होते हैं। देयर आर फाइव स्टेजेस का हिंदी क्या हो गया? पाँच चरण होते हैं। इन वन स्लीप साइकिल, एक नींद के चक्र में पाँच चरण होते हैं। ईच स्लीप साइकिल, प्रत्येक नींद का चक्र जो है टेक्स अबाउट 90 मिनट्स, मतलब प्रत्येक चक्र जो होता है नींद का वह लगभग कितने मिनट का होता है? 90 मिनट का होता है, ठीक है। द स्लीप साइकिल इज रिपीटेड, ठीक है, नींद का चक्र जो है इज रिपीटेड, रिपीटेड मतलब दोहराना। नींद का चक्र जो है वह दोहरा, दोहर, दोहराता है पाँच और छह टाइम्स ड्यूरिंग द नाइट, मतलब रात के दौरान पाँच से छह बार नींद का चक्र जो है वह दोहरता है, ठीक है। During the stages one and two, मतलब चरण एक और दो, ड्यूरिंग मतलब दौरान, तो चरण एक और दो के दौरान यू फर्स्ट फॉल स्लीप, आप सबसे पहले सोते हैं, बट लेकिन are not yet in a deep sleep, लेकिन आप जो है वह अभी गहरी नींद में नहीं होते हैं, ठीक है, वह गहरी नींद नहीं होती है। During the stages three and four, मतलब चरण तीसरे और चौथे के दौरान you are in a deep sleep, आप जो है वह डीप स्लीप, डीप मतलब गहरी, आप जो है वह गहरी नींद में होते हैं। कब? तीसरे और चौथे चरण के समय, ठीक है। योर ब्रीथिंग, आपका ब्रीथिंग मतलब आपका जो सांस लेना, आपका जो श्वास है, एंड और हार्ट रेट, हृदय गति, और आपका जो सांस और हृदय गति है स्लो डाउन, वह धीमा हो जाता है। स्लो डाउन मतलब धीमा हो जाना, वह धीमा हो जाता है। एंड और योर बॉडी इज मोशनलेस, और आपका शरीर जो है वह मोशनलेस हो जाता है, मतलब गतिहीन हो जाता है, वो कोई भी आपके शरीर में गति नहीं होती है। ड्यूरिंग द फिफ्थ स्टेज, मतलब पांचवें चरण के दौरान, योर ब्रेन, आपका मस्तिष्क, इज एक्टिव, वह सक्रिय, एक्टिव मतलब सक्रिय, आपका मस्तिष्क जो है वह सक्रिय होता है। एंड यू ड्रीम, और आप सपने देखते हैं। You, you dream during the stage of sleep called rapid eye movement, ठीक है। तो कहना, ये कह रहा है कि जब स्टेज यानी कि जब नींद के चरण के दौरान, you dream during the stage मतलब during the stage of sleep, नींद के चरण के दौरान आप जो सपने देखते हैं उसे कॉल्ड क्या कहा जाता है? रैपिड आई मूवमेंट, उसे कहा जाता है रैपिड आई मूवमेंट और आर ई एम। इसका रैपिड आई मूवमेंट का शॉर्ट फॉर्म क्या है? R E M.
ड्यूरिंग द REM यानी कि रैपिड आई मूवमेंट के दौरान योर आईज आपकी आँखें मूव, आपकी आँखें मूव करती हैं under your eyelids rapidly. Eyelids मतलब जो पलक होती हैं। तो जब रैपिड आई मूवमेंट के दौरान आपकी जो आँखें हैं वो तेज मूव मतलब गति करती है, आपकी तेज, आपकी आँखों में गति होती है आपके पलक, पलकों के नीचे, रैपिडली मतलब वो तेजी से गति करती है, ठीक है। Normal speed is, sleep is made up of two alternating phases. Alternating का अर्थ हो गया बारी बारी से, फेज मीन्स चरण। नॉर्मल का अर्थ होता है सामान्य, तो सामान्य नींद जो है इज मेड अप ऑफ बनी होती है, सामान्य नींद जो है बनी होती है दो अल्टरनेटिंग बारी बारी चरणों से। फेज वन, फेज यानी कि चरण पहला, पहले चरण जो है इन्वॉल्व्स नो ड्रीमिंग। ड्रीमिंग मतलब सपना देखना, ठीक है, सपने। तो जो पहला चरण होता है उसमें शामिल होता है कोई भी ड्रीमिंग नहीं होती, मतलब पहले चरण, जो चरण होता है उसमें सपना नहीं आता है। यूजुअली इट अकर्स, यूजुअली मतलब आमतौर पे, आमतौर पर इट अकर्स ये होता है इन द अर्ली पार्ट मतलब शुरुआती हिस्से में, कौन से, रात के, ऑफ द नाइट। तो सपने जो है वो नहीं आते हैं पहले चरण में, और यह आमतौर पर कब होता है, रात के शुरुआती हिस्से में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखिए यहाँ पर फेज टू इन्वॉल्व्स ड्रीमिंग। दूसरा चरण जो है उसमें क्या होता है बच्चों, उसमें सपने आते हैं, उसमें सपने शामिल हैं, इन्वॉल्व्स मतलब शामिल होना, तो दूसरे चरण में सपने शामिल होते हैं। It occurs mostly in the later part of the night, और इट अकर्स मोस्टली, ये ज्यादातर, मोस्टली मतलब ज्यादातर, ये ज्यादातर अकर्स होता है, ये ज्यादातर होता है later part of the night, रात के बाद वाले हिस्से में, ठीक है, रात के बाद वाले, यानी कि सपना जो है वो रात के शुरुआती हिस्से में नहीं आता, जब रात आधी गुजर जाती है तो बाद वाले हिस्से, पार्ट मतलब हिस्से, बाद वाले रात के हिस्से में यह सेकेंड फेज होता है जिसमें सपने आते हैं। For varying periods of time मतलब अलग अलग समय के लिए, वेरिंग मतलब अलग अलग, ठीक है, पीरियड्स ऑफ टाइम समय के लिए, तो जो सपने आते हैं वो अलग अलग समय के लिए, सब लोगों के लिए अलग अलग आते हैं। If you wake up during this phase, कौन सा फेज, दूसरे वाले फेज में कह रहा इफ यू वेक अप, अगर आप जागते हैं ड्यूरिंग दिस फेज, इस चरण के दौरान, यानी किस दूसरे चरण के दौरान, दूसरे चरण के दौरान अगर आप जागते हैं, यू विल, Almost certainly remember your dreams. तो कह रहा है तो आप निश्चित रूप से अपने सपने को याद रखेंगे। Your dreams मतलब अपने सपने को, रिमेम्बर मतलब याद, सर्टेनली मतलब निश्चित, ऑलमोस्ट निश्चित, सर्टेनली मतलब निश्चित। तो अगर आप इस चरण के दौरान जागते हैं तो निश्चित रूप से आप अपने सपने को याद रखेंगे, ठीक है। When we sleep, जब हम सोते हैं, द बॉडीली फंक्शंस, फंक्शंस मतलब क्रियाएं, बॉडीली फंक्शंस का अर्थ यहाँ क्या हो गया बच्चों, शारीरिक क्रियाएं, ठीक है। बॉडी से बॉडीली, बॉडीली होता है, बॉडी मतलब शरीर और बॉडीली मतलब शारीरिक। तो जब हम सोते हैं, द बॉडीली फंक्शन, शारीरिक क्रियाएं स्लो डाउन, शारीरिक मतलब शरीर की जो क्रियाएं होती हैं, ठीक है, जो भी शरीर हमारा काम करता है खाना पचाने में या हम सांस लेते हैं, हमारा जो सिस्टम है वह जो है स्लो डाउन, वह धीमा हो जाता है। बॉडी टेम्परेचर, बॉडी यानी शरीर का तापमान, फॉल्स, शरीर का तापमान जो है वह गिर जाता है यानी कम हो जाता है। दिस इज बिकॉज, यह ऐसा है क्योंकि, ठीक है, this is because, because means क्योंकि, दिस इज बिकॉज ऐसा है क्योंकि आवर बॉडी, हमारा शरीर, keeps to a regular 24 hour cycle during which body temperature rises and falls at fixed time. तो ऐसा है क्योंकि हमारा शरीर रेगुलर मतलब निश्चित, हमारा शरीर जो है निश्चित 24 घंटे का चक्र जो है रखता है, ठीक है। हमारा शरीर जो है 24 घंटे का चक्र रखता है, ड्यूरिंग विच, जिसके दौरान बॉडी टेम्परेचर, जिसके दौरान हमारा शरीर का जो तापमान है राइजेस, राइजेस मतलब बढ़ना, हमारा शरीर का तापमान बढ़ता है, एंड फॉल्स, फॉल्स मतलब गिरना, तो हमारा शरीर का तापमान बढ़ता है और कम होता है यानी गिरता है एट फिक्स टाइम, मतलब एक निश्चित समय में हमारे शरीर का तापमान एक बार बढ़ता है और एक बार कम होता है। नॉर्मली आमतौर पर बॉडी टेम्परेचर, शारीर, शरीर का तापमान is lowest in the middle of the night, मतलब मध्य रात्रि, मिडिल ऑफ द नाइट का अर्थ क्या हो गया बच्चों, मध्य रात्रि, मतलब आधे रात के समय में हमारे शरीर का तापमान जो है लोएस्ट, वह सबसे कम होता है, एंड और the highest in the afternoon, और सबसे ज्यादा कब होता है, आफ्टरनून यानी दोपहर में। तो हमारे शरीर का तापमान दोपहर में सबसे ज्यादा होता है और हमारे शरीर का तापमान रात, आधी रात के करीब करीब सबसे कम होता है।
ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। When you get enough sleep, जब आप पर्याप्त नींद लेते हैं, व्हेन यू गेट एनफ मतलब पर्याप्त, मतलब इसका अर्थ क्या हो गया कि जितनी, जितनी नींद की हमें जरूरत है उतना, ठीक है, जिसे हम पर्याप्त कहते हैं। तो जब when you get enough sleep, जब आप पर्याप्त नींद लेते हैं, you can pay attention better in school, तो आप स्कूल में ज्यादा ध्यान दे सकते हैं, ज्यादा अच्छा स्कूल में आप कर सकते हैं। ठीक है, बी क्रिएटिव, आप रचनात्मक हो सकते हैं। And think of new ideas, और जो है आप नए विचार के बारे में सोचते हैं। जब आप अच्छी नींद लेते हैं तो आप स्कूल में बहुत अच्छा करते हैं, आप रचनात्मक होते हैं और नए विचारों के बारे में सोचते हैं। फाइट सिकनेस, बीमारी से लड़ते हैं। सो यू स्टे हेल्दी, ताकि आप स्टे हेल्दी, ताकि आप स्वस्थ रहें। Be in a good mood and get along well with friends and family, अच्छे मूड में रहते हैं एंड गेट अलोंग वेल, और अपने, अ, दोस्तों के साथ और फैमिली, अपने परिवार के साथ वेल, अच्छे से रहते हैं। ठीक है, if you don't get enough sleep, if you don't get मतलब अगर आपको नहीं लेते, अगर आप नहीं लेते हैं, डोंट मतलब नहीं, तो अगर आप नहीं लेते हैं एनफ स्लीप, पर्याप्त नींद, यू कैन फॉरगेट, आप भूल सकते हैं, व्हाट यू लर्न, आप जो सीखे हैं, लर्न मतलब आप जो सीखे हैं वह क्या कर सकते हैं, फॉरगेट मतलब भूल सकते हैं, भूल सकते हैं। Have trouble making decisions, decisions मतलब निर्णय लेना, मेकिंग डिसीजंस मतलब निर्णय लेना, तो ट्रबल मतलब परेशानी, आपको किसी भी, अ, डिसीजन यानी निर्णय लेने में ट्रबल होता है, यानी कि परेशानी होती है। Be in a bad mood, आपका जो मूड है वो खराब होता है। हैव ट्रबल प्लेइंग गेम्स, आपको, अ, गेम खेलने में परेशानी, ट्रबल मतलब दिक्कत होती है। Have trouble listening to parents and teachers, आपको अपने माता पिता की बात और टीचर की बात सुनने में ट्रबल होता है। And be less patient with friends, brother and sister, और अपने, अ, भाई, अपने बहन, अपने दोस्तों के साथ आपका जो पेशेंस यानी जो आपका धैर्य है वह कम होता है। ठीक है, अगर आप पर्याप्त नींद नहीं लेते हैं तो। अब देखिए कह रहा है sometimes everyone has difficulty in sleeping. Sometimes मतलब कभी कभी, एवरी मतलब एवरीवन मतलब हर कोई, डिफिकल्टी मतलब परेशानी, कभी कभी हर किसी को परेशानी होती है सोने में या दिक्कत आती है सोने में।
बट लेकिन if you miss a couple of hours of sleep, couple of hours का मतलब होता है एक से दो घंटे, ठीक है। तो बट अगर if you miss a couple of hours मतलब अगर आप एक या दो घंटे की नींद को मिस कर देते हैं, मतलब छूट जाता है, मिस करने का मतलब छूट जाता है, आप नहीं सोते हैं, नो हार्म इज डन, तो नो हार्म मतलब कोई भी दिक्कत नहीं होती है, यानी नो हार्म कोई भी परेशानी नहीं होती है। You may feel tired, tired मतलब थका हुआ, फील मतलब महसूस। You may feel tired and irritable, irritable का अर्थ होता है बच्चों चिड़चिड़ा, क्या कहते हैं बच्चों? चिड़चिड़ा। नेक्स्ट डे मतलब अगले दिन। तो अगर आप एक या दो घंटे नहीं सोते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होता है। यू मे फील, आप जो है थका हुआ और इरिटेबल, आप जो है थका हुआ और चिड़चिड़ा महसूस करते हैं। नेक्स्ट डे, अगले दिन आप थका हुआ और चिड़चिड़ा महसूस करते हैं। बट लेकिन the body soon makes up for the loss, लेकिन बॉडी माने कि जो शरीर है, सून मतलब जल्दी, सून मतलब जल्दी ही, लेकिन जो शरीर जो है वह जल्द ही मेकअप फॉर द लॉस, वह जो है लॉस जो भी कमी हुई है, लॉस मतलब जो भी कमी हुई है उसकी भरपाई शरीर जो है क्या करता है बच्चों, वह कर लेता है। हाउएवर हालांकि, if you try to stay, अगर आप कोशिश करते हैं स्टे अवेक, अगर आप रात को, अगर आप कोशिश करते हैं अवेक जागने की रात में, और नाइट आफ्टर नाइट मतलब एक रात के बाद दूसरी रात, दूसरी रात के बाद तीसरी रात, अगर आप जागने की कोशिश करते हैं, यू सून आप जल्द ही, बिगिन शुरू, टू बिहेव स्ट्रेंजली। स्ट्रेंजली का अर्थ होता है बच्चों अजीब, कहते हैं ना कि अजीब व्यवहार कर रहा है। बिहेव का अर्थ हो गया व्यवहार, स्ट्रेंजली का अर्थ हो गया अजीब। तो अगर आप रात, एक रात के बाद दूसरी रात जागने की कोशिश करते हैं तो जल्द ही आप जो है आपका व्यवहार जो है स्ट्रेंजली हो जाता है, आपका व्यवहार जो है अजीब हो जाता है। You lose the ability to concentrate, concentrate का मतलब ध्यान केंद्रित करना, एबिलिटी का अर्थ क्षमता, लूज का अर्थ खो देना या भुला जाना, तो भुला जाना नहीं सॉरी खो देना। तो you lose the ability to concentrate मतलब आप जो है ध्यान केंद्रित करने की क्षमता को लूज कर देते हैं, खो देते हैं, ठीक है, आप ध्यान केंद्रित करने की क्षमता को खो देते हैं। एंड योर जजमेंट, और आपका जो जजमेंट है, जजमेंट मतलब निर्णय लेना, आपका जो जजमेंट है किसी चीज पे जो आप निर्णय लेते हैं, गेट्स इम्पेयर्ड। इम्पेयर्ड का अर्थ होता है बच्चों कमजोर या असंगत हो जाना। तो मतलब आपका जो डिसीजन होता है, आप जो जजमेंट लेते हैं, निर्णय लेते हैं किसी चीज के बारे में, वह जो है वो कमजोर होता है या असंगत हो जाता है, ठीक है, वो सही नहीं होता है।
You begin to imagine, आप शुरू कर देते हैं, बिगिन मतलब शुरू करना, आप शुरू कर देते हैं इमेजिन कल्पना करना, इमेजिन मतलब कल्पना करना, आप शुरू कर देते हैं कल्पना करना स्ट्रेंज थिंग्स, अजीब अजीब चीज के बारे में आप कल्पना करना शुरू कर देते हैं। एंड योर बिहेवियर, और आपका बिहेवियर, आपका जो व्यवहार है बिकम्स डिरेंज, आपका जो व्यवहार है वह डिरेंज्ड हो जाता है। डिरेंज का अर्थ होता है बच्चों, English में अगर इसका अर्थ हो तो एबनॉर्मल, मतलब असामान्य, ठीक है। एक होता है नॉर्मल कहते हैं सामान्य, और डिरेंज्ड हो गया एबनॉर्मल असामान्य। तो आपका जो व्यवहार जो है वो अच्छा नहीं होता है, वह सामान्य नहीं होता है, वह असामान्य हो जाता है, ठीक है। A lot of people have serious sleep problems, ठीक है। प्रॉब्लम्स मतलब समस्या, प्रॉब्लम का अर्थ क्या हो गया बच्चों? समस्या। सीरियस मतलब गंभीर, और लॉट ऑफ पीपल का अर्थ क्या होता है बच्चों? बहुत सारे, सॉरी हाँ बहुत से लोग। तो बहुत सारे लोगों को सीरियस गंभीर समस, प्रॉब्लम मतलब समस्या, तो बहुत सारे लोगों को नींद की गंभीर समस्या होती है। Some people find that they can not sleep. Some मतलब कुछ पीपल, कुछ लोग, फाइंड मतलब पाते हैं, कुछ लोग यह पाते हैं कि दे कैन नॉट स्लीप, वह सो नहीं सकते, ठीक है। तो कुछ लोग यह पाते हैं कि वह सो नहीं सकते। Some wake up in the middle of the night, middle of the night मतलब रात, आ, आधे रात के समय। वेक, सम वेक मतलब कुछ लोग जगते हैं, कुछ लोग जगते हैं रात, आधे रात के समय, और too early in the morning, या आ, सुबह बहुत जल्दी उठते हैं। तो कुछ लोग रात, आधे रात के समय ही जग जाते हैं और कुछ लोग बहुत जल्दी सुबह उठते हैं। There are a number of causes, तो इसके नंबर, इसके बहुत सारे कॉजेज मतलब कारण हैं, इसके बहुत सारे कारण हैं। वरी एंड डिप्रेशन, वरी का अर्थ होता है बच्चों चिंता, और डिप्रेशन का अर्थ होता है अवसाद। मतलब चिंता करते करते हम किसी गहरी आ, आ, मतलब सोच में डूब जाते हैं और उसके चलते हमें बहुत सारी परेशानी होती है, उसको अवसाद, ठीक है। तो डिप्रेशन का अर्थ होता है अवसाद। तो चिंता और अवसाद जो है are the most common causes. Common का अर्थ होता है आम। तो चिंता और अवसाद जो है वो सबसे कॉमन, सबसे आम जो है वह क्या है बच्चों, कारण है। All kinds of things in the environment can affect sleep. Affect का मतलब होता है प्रभावित, ठीक है। एनवायरमेंट का अर्थ पर्यावरण।
काइंड का अर्थ हो गया प्रकार, थिंग्स का अर्थ हो गया चीज। तो पर्यावरण की बहुत सारे प्रकार की चीजें वो जो है प्रभावित कैन कर सकती हैं, वह नींद को प्रभावित कर सकती हैं। जैसे नॉइज मतलब शोर, लाइट प्रकाश, हीट गरम, कोल्ड ठंडा और न्यू सराउंडिंग। सराउंडिंग का अर्थ होता है परिवेश, जिस नए परिवेश था, नया सराउंडिंग मतलब न्यू सराउंडिंग मतलब नया परिवेश। तो ये सारी चीजें जो हैं यह जो है नींद को प्रभावित कर सकती हैं। Pain in illness can also keep people awake. Pain मतलब दर्द, इलनेस मतलब बीमारी। तो मतलब बीमारी में अगर दर्द है तो वह भी can also keep people awake. Awake मतलब जगना। तो अगर बीमारी में दर्द है तो वह भी लोग को जगाए रख सकती है। यहाँ देखिए कैन है, तो दर्द भी लोगों को जगाए रख सकती है। Most of us can accept, accept मतलब स्वीकार करना, टेम्पररी मतलब अस्थाई, ठीक है, जो स्थायी ना हो। स्लीपलेसनेस मतलब होता है अनिद्रता, ठीक है, अनिद्रा मतलब नींद ना आना। तो मोस्ट ऑफ अस, ज्यादातर हम, अस मतलब हम लोग, तो ज्यादातर हम में से कैन एक्सेप्ट वह स्वीकार कर सकते हैं। टेम्पररी मतलब अस्थाई, जो हमारी नींद, नींद न आना यानी अनिद्रा को, अनिद्रा को वह अस्थाई रूप से स्वीकार कर सकते हैं। विदाउट सीकिंग हेल्प मतलब विदाउट मतलब बिना किसी की हेल्प लिए, सीकिंग मतलब हेल्प लेना, सीकिंग हेल्प मतलब हेल्प लेना, तो बिना किसी की मदद लिए वह इस अस्थाई अनिद्रा को स्वीकार कर सकते हैं। Many people become addicted to sleeping pills. Addicted मतलब होता है बच्चों आदी, मतलब किसी का एकदम लत लग जाना, आदी हो जाना। तो मेनी पीपल, बहुत सारे पीपल, बहुत सारे लोग जो हैं बिकम एडिक्टेड, वह आदी हो जाते हैं to sleeping pills. Sleeping pills मतलब नींद की गोली। तो बहुत सारे लोग जो हैं वह आदी हो जाते हैं नींद की गोली के, ठीक है। बट स्लीपिंग पिल्स, लेकिन नींद की गोली डू नॉट क्योर, वह जो है क्योर मतलब ठीक करना, तो नींद की गोली जो है वह ठीक नहीं करती है। डिसऑर्डर, डिसऑर्डर का अर्थ हो गया बच्चों विकार, मतलब किसी चीज में खराबी होना यानी विकार। डिसऑर्डर का अर्थ हो गया विकार। तो जो विकार होता है स्लीपलेसनेस मतलब अनिद्रा का जो विकार होता है जिसे हम इंसोमनिया कहते हैं, इस बीमारी को यह स्लीपिंग पिल्स नींद की गोली क्योर नहीं करती है, मतलब इसे ठीक नहीं करती है। It is better to avoid them if we can. Avoid मतलब बचना, अवॉइड मतलब बच, बचना। तो आ, इससे बचना ही ज्यादा बेहतर है। इफ वी कैन, अगर हम कर सकते हैं तो टू अवॉइड, इससे बचना ही बेटर है, मतलब बेहतर है। किससे? नींद की गोली से। तो it is better to avoid them if we can. Them किसको करा बच्चों? स्लीपिंग पिल्स को, नींद की गोली को। तो अगर हम कर सकते हैं तो इससे बचना, यानी नींद की गोली से बचना ही बेटर है, मतलब बेहतर है। ठीक है। It is much better to identify the problem and remove it. Problem मतलब समस्या, रिमूव मतलब दूर करना, आइडेंटिफाई मतलब पहचान करना, बेटर मतलब अच्छा यानी बेहतर। तो it is better, it is much better to identify, तो कह रहा है इस, ये, यह ज्यादा अच्छा होगा कि आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, की समस्या की पहचान करे, एंड रिमूव इट, और उसे दूर करे। तो इसका यह अर्थ हुआ कि इस, यह ज्यादा अच्छा, इट इज मच बेटर का मतलब यह ज्यादा अच्छा होगा, बेटर मतलब अच्छा, मच मतलब ज्यादा। तो यह ज्यादा अच्छा होगा कि हम समस्या की पहचान करें और उसे दूर करें। मतलब कि अगर हमें नींद नहीं आ रही है तो हमारी नींद का आ, क्या कारण है, किस चिंता, किस अवसाद, किस समस्या के कारण हमको नींद नहीं आ रही है, उस समस्या को दूर करने का कोशिश करें, ना कि नींद की गोली लेने की कोशिश करें। ठीक है, तो यह हो गया आपका English to Hindi meaning. Next video class में बच्चों हम लोग जो है इसका एक्सरसाइज करेंगे।